बढ़ती गर्मी से लगतार लोग परेशान है जहां एक और लोग अपने फेस कवर करके घरों से बाहर आ रहे हैं वही पर दूसरी और लोग जो हैं वो घरों से बाहर निकलना प्रेफर भी नहीं कर रहे हैं जिनें जरूरी काम नहीं है बढ़ती गर्मी से लगतार लोग परशान है और इस बीच जहां 40 से उपर टेंपरेचर पहुंच चुका है तो लोग अभी आशा लगा रहे हैं कि बारिशे कब होंगी इसी के साथ मोसर विज्यान के इंदर शिनगर के अनुसार इस बात की जानकारी दी गई है कि आने वाले कुछ समय में बारिशे हलकी बारिशे कुछ इलाकों में हो सकती है अब मैं आपको सबसे पहले बता दू कि weather updates क्या कहता है weather updates सबसे पहले तो यह बता रहा है यह अधिक्तम तापमान जो है वो 41.4 degree Celsius पहुंच रहा है और इस बते तापमान को देखते हुए 42 degree Celsius कहीं तक पहुंच गया है और इसी को देखते हुए लोग जो है वो इतनी जादा heat wave चल रहे हैं कि लोग अपने घरों से बाहर निकलना भी prefer नहीं कर रहे है जरूरी काम होने पर अगर उन्हें घरों से बाहर निकलना पढ़ रहा है तो या तो पुरा face cover कर निकल रहे हैं या अंब्रेला जो है वो घरों से बाहर लेकर निकल रहे हैं लोग काफी ज़दा परशान हो गए हैं इस समय आभूमन तोर पर सडकों पर जितना ट्रैफिक नजर आता है अब उतना ट्रैफिक भी लोगों का नजर नहीं आ रहा है टू विलर्स पर निकलना भी लोग avoid कर रहे हैं बहुत कम लोग टू विलर्स पर भी निकल रहे हैं इस समय धूप तेज होने के कारण जो है वो लोग का लगतार परशान भी है अब इसी के साथ क्या कुछ जो है वो मोसम विग्यान श्रीनगर के अनुसार उनकी अपडेट में आपको बता दू जाकर मोसम विग्यान श्रीनगर ने बताया है कि किस तरह का मोसम रहने वाला है यह आप देखें जिसमें यह बता आ गया था कि 14 से 17 तक जो है वो ड्राय रहेगा 18 से 19 तक हलके बादल और तेज हमाएं चल सकती है और कहीं कहीं पर रुक रुक कर लाइट रेन भी हो सकती है 20 से 25 तारीक तक भी जर्नली ड्राय रहने वाला है और इसे के साथ फिलहाल तक कि मैं बात करूँ खबरों की तो जो जानकारियां सामने आ रहे हैं वो भी आपके सामने हैं फिलहाल आप यह देखें और इसे के साथ मोसम विग्यान केंदर श्रीनगर के अनुसार जो प्रेडिक्शन दी गई है वेदर को लेकर वो आपके सामने हैं इसे के साथ जमू के सड़कों पर इस समय 42 डिग्री से जो है वो तापमान पहुंच चुता है लोग बहुत जादा परेशान हैं और लोग जो हैं वो अवाइट कर रहे हैं घरों से बाहर निकलना इस समय तो आप लोग कौन-कौन से इस खबर को सुन रहे हैं सामबा कट हुआ श्रीनगर या फिर जहां से भी से सुन रहे हैं आप लोग भी अपनी राय को कमेंड बॉक्स में रखेगा आपके लाके में समय मोसम का क्या हाल है क्योंकि मैं समय बात करूँ तो गर्मी का पारा अब लगतार चड़ने लग गया है बुद्वार को सीजन का सबसे गरम दिन रहा है जो पिछला दिन आप लोगों ने निकाला वो कल सबसे सीजन का गरम दिन रहा अभी जब गर्मिया स्टार्ट हुई है तो और इसे के साथ तापमान जो है वो 42.7 डिगरी सेल्शेस तक पहुँच गया था जबकि जो माइन अन्युक्तम तापमान की मैं बात करूँ तो एक दिन भी जो है वो 18 से 22 तक पहुँच गया एक ही दिन में पारे में काफी उचाल दर्च किया गया है अधिकतम तापमान 41.4 डिगरी सेल्शेस पहुँच गया आप देरे देरे जो है ये तापमान और लगतार गर्मी जो है वो पढ़ रही है सड़कों पर और लोग जो है वो लू से बचने के लिए जो है वो घरों से बाहर निकलना प्रेफर नहीं कर रहे हैं 42 अभी तक जो से टेंपरेजर है वो पहुंच चुका है आप लोग किस-किस इलाके से इस खबर को सुन रहे हैं आ 13 से 19 तक जो है वो कुछ इलाकों में हवाईं चल सकती है और रुक-रुक कर बारिश भी हो सकती है और इसे के साथ 20 से 25 जो है वो दोबारा ड्राई रहने के सम्भावनाएं जो दाए जा रहे हैं आप लोगों के इलाके में समय मोसम का क्या हाल है आप लोग अपने इलाके के प्रवारे में जरूर मेंशन कीजेगा तो अभी तक कि जो कुछ आंदकारिय थी वो मैंने आपके सामने रखी है आप लोगों को इस पर क्या कहना है रखे का कमेंट बॉक्स में देखते रहें आप ओले टाइब